दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ विवेक साव और स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल Foodie SaV में। आज हम बनाने जा रहे हैं छत्तीसगढ़िया chana chatpati। दोस्तों बनता ये मटर से है, पर छत्तीसगढ़ में लोग इसे chana chatpati के नाम से ही जानते हैं। बहुत सारे लोग इसे ghugni के नाम से भी पुकारते हैं। खाने में ये बहुत ही मज़ेदार है। आइए देखते हैं इसके लिए क्या चाहिए। दोस्तों इसके लिए हम मटर को रात भर पानी में डिप करके रखेंगे। इसके बाद सुबह इसका पानी फेंक देंगे और इसे पानी से एक बार और धो लेंगे। अब हम इसे कुकर में डालकर कम से कम चार से पाँच सीटी उबाल देंगे। इसके लिए हम एक कुकर लेंगे और उसमें मटर को डाल देंगे और इसमें कुछ आलू डाल देंगे। दोस्तों आलू को पहले से धो लें ताकि उसमें मिट्टी या कंकड़ न रहे। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, लगभग एक चम्मच। अब इसमें डाल देंगे जहाँ तक मटर है वहाँ तक पानी और कुकर की ढक्कन लगाकर चार से पाँच सीटी आने तक लगे रहने देंगे। तब तक दोस्तों हम जीरा, लौंग और काली मिर्च ड्राई रोस्ट कर लेंगे, इसे अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद इसे पीस लेंगे, बारीक पीस लेंगे। chana chatpati खासियत यह है दोस्तों कि इसके लिए हम बिल्कुल भी तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। देखिए दोस्तों ये बहुत ही अच्छा बॉईल हो चुका है। अब इसमें हम अपने मसाले डालेंगे। सबसे पहले हमने डाला है गरम मसाला, उस जो हमने घर पे ही बनाया है, और उसके बाद लाल मिर्च, फिर थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, और इसमें डालेंगे उबला हुआ आलू जिसे हमने छील लिया है। अब इसमें डाल देंगे अब हमने जो ड्राई रोस्ट करके मसाले बनाए थे उसे, और इसको मिक्स कर देंगे। दोस्तों इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। अब इसमें थोड़ा सा डालेंगे परमिटेड फूड कलर। अगर आप इसे अवॉइड करना चाहते हैं तो आप ना भी डालें, परंतु छत्तीसगढ़ के बाज़ारों में मिलने वाले chana chatpati में ये लाल रंग विशेष आकर्षण का केंद्र होता है, इसलिए हमने इस पर लाल रंग डाल दिया है। अब इसे बॉईल होने देंगे ताकि इसका रस थोड़ा और गाढ़ा हो जाए। देखिए दोस्तों ये बॉईल हो चुका है और इसका रस बहुत ही अच्छा गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम देखिए ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे हरा धनिया और अब ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है दोस्तों। इसके ऊपर प्याज डाल दीजिए और इसका मज़ा लीजिए।